Hello students, welcome to Yupp Master. तो आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, जिसमें हम Meter Bridge के बारे में बात करेंगे। तो Meter Bridge क्या होता है देखते हैं। तो Meter Bridge एक वुडन प्लैंक के ऊपर एक मैग्नेट का वायर होता है और इसके ऊपर दो स्ट्रिप्स एक गैप के साथ होती हैं और यहाँ पे भी गैप होता है, जिसमें हम यहाँ पे रजिस्टर फिट कर सकते हैं। एक जगह नॉन रजिस्टर फिट करेंगे और एक जगह अननोन रजिस्टर फिट करेंगे। तो basically it is based on the principle of balance Wheatstone bridge. इसे हम इस तरीके से अरेंज करते हैं कि ये एक बैलेंस कंडीशन पे आ जाए और ये जो इसमें वायर लगा होता है ये मैग्नेट का वायर होता है और क्योंकि इसकी लंबाई एक मीटर होती है इसीलिए इसको बोलते हैं Meter Bridge, राइट। Now जो फाइनल सेटअप होता है वो कुछ इस तरीके का होता है कि इन दोनों गैप्स के बीच में एक हम नॉन रजिस्टर कनेक्ट करते हैं। आप डायग्राम में देख सकते हो कि रेजिस्टेंस बॉक्स कनेक्ट है। Then between these two gap और between these two strip there is a gap, वहाँ पे हम एक रजिस्टर कनेक्ट करते हैं जिसका रेजिस्टेंस हमको निकालना होता है। जो इंटरमीडिएट टर्मिनल है यहाँ पे गैल्वेनोमीटर कनेक्ट करते हैं और गैल्वेनोमीटर को एक जॉकी के थ्रू कनेक्ट करते हैं। आप जॉकी देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से है, राइट। Now जब ये बैलेंस स्टेज में होता है, यानी आप जॉकी को स्लाइड करोगे, जब आप जॉकी को इस तरफ स्लाइड करते हो तो निडल एक साइड डिफ्लेक्शन दे रही है और जब दूसरी साइड टच करेंगे तो निडल दूसरी साइड डिफ्लेक्शन देगी। इसका मतलब ये है कि हमारे कनेक्शंस प्रॉपर हैं। अब हम जॉकी को इसके ऊपर स्लाइड कराते हैं और तब तक मूव कराते रहते हैं जब तक हमको जीरो डिफ्लेक्शन ना मिल जाए। Once we get zero deflection then at that time it will be in balance state. जो भी रजिस्टर यहाँ लगा हुआ है और जो इस वायर, इस पार्ट ऑफ वायर का रेजिस्टेंस है, इसका रेशियो जो रजिस्टर आपने यहाँ लगाया हुआ है अननोन रजिस्टर और इस पार्ट के वायर का रेजिस्टेंस है, इनका रेशियो बराबर होता है, राइट। तो the jockey of galvanometer is moved till we get null point, right. Now let's see, इसका एक सिंप्लीफाइड डायग्राम है जो हम जनरली बनाते हैं, वो इस तरीके का है। तो जब गैल्वेनोमीटर में आपको जीरो डिफ्लेक्शन दिख रहा है, जब यहाँ से फ्लो होने वाली करंट आपको जीरो मिल रही है, उस कंडीशन पे ये बैलेंस स्टेट में है और हम लिख सकते हैं R one upon R two is equal to R three upon R four, right. यानी हम क्या लिख सकते हैं, R by S, this is R, this one is S, R by S. अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की लेंथ को एल वन मान लूँ तो ये है resistance of L one, okay. और यहाँ से यहाँ तक की रेजिस्टेंस को मैं मान लेता हूँ आर एल टू। तो हम क्या लिख सकते हैं, this one upon this one is equal to this one upon this one.
राइट। क्योंकि हमारा वायर यूनिफॉर्म है, क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है सब जगह और ये सेम मटेरियल का बना है, यानी इसकी रेजिस्टिविटी सेम है हर जगह, तो हम लिख सकते हैं R is equal to rho L upon A. इसका मतलब ये है कि वायर का जो रेजिस्टेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ होगा अगर हर जगह रेजिस्टिविटी और क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है। तो if R is proportional to L, तो हम यहाँ पे इस रेशियो को क्या लिख सकते हैं, L one by L two लिख सकते हैं। तो अल्टीमेटली हम this one upon this one is equal to this length upon this length लिख सकते हैं। By performing experiment you can find out the value of L one. The length of total wire is one metre, तो रिमेनिंग लेंथ कितनी हो जाएगी, one minus L one, right. तो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके हम एल वन निकालते हैं, आपको ये दोनों वैल्यू एक्सपेरिमेंट से मिल जाएंगी। ये रजिस्टर आपने सेट किया हुआ है, इसकी रेजिस्टेंस हमको मालूम है। ये हमारा अननोन रजिस्टर है एस, इसकी वैल्यू नहीं मालूम है, तो इस एक्सप्रेशन के हेल्प से हम एस की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो ये हमारा एक्सपेरिमेंट था। Now let's see one example. तो एक बार क्वेश्चन को देखेंगे। Two unknown resistances are connected in two gaps of meter bridge, right, and the null point is obtained at 40 centimeter from left end. तो लेफ्ट हैंड से हमें जो गैप मिल रहा है यहाँ से 40 सेंटीमीटर पे मिल रहा है, जब यहाँ पे एक रजिस्टर R1 है और यहाँ पे एक रजिस्टर R2 लगा हुआ है। हमने गैल्वेनोमीटर को यहाँ कनेक्ट किया, जॉकी जब इसके ऊपर स्लाइड कराई तो यहाँ पे हमको नल पॉइंट मिल रहा था और हमारा जो सोर्स है वो यहाँ पे कनेक्टेड है इस तरीके से। It may have और may not have internal resistance, right. तो ये हमारा सर्किट है। इसमें पहली इंफॉर्मेशन जो दे रहा है वो कह रहा है कि ये 40 है, टोटल लेंथ 100 सेंटीमीटर होगी, तो ये रिमेनिंग लेंथ हो जाएगी 60 सेंटीमीटर, राइट। तो अभी जो हमने डिस्कस किया है वहाँ से क्या लिख सकते हैं हम, पहली equation R one by R two is equal to forty by sixty लिख सकते हैं। Now second situation में अगर हमने 30 ओम का रजिस्टर सीरीज में लगा दिया विद द स्मॉलर रजिस्टर, तो इन दोनों में स्मॉलर कौन सा होगा, ये वाला, क्योंकि यहाँ पे जो बैलेंस लेंथ आ रही है वो कम आ रही है और ये ज़्यादा आ रही है। That means from diagram R one is less than R two, okay. तो जो स्मॉलर वाला है उसमें हमने एक थर्टी ओम रजिस्टर सीरीज में लगा दिया। तो एक रजिस्टर यहाँ पे लगाएंगे सीरीज में, तो along with R one now you have one more resistor of resistance 30 ohm connected in this gap. अब सिचुएशन क्या है कि नल पॉइंट शिफ्ट हो रहा है 20 सेंटीमीटर से, तो अभी जो नल पॉइंट आपको यहाँ मिल रहा था वो नल पॉइंट अब शिफ्ट होके यहाँ आ गया, राइट। तो अगर ये 20 सेंटीमीटर से शिफ्ट हुआ है तो ये वाली लेंथ 40 प्लस 20 यानी ये वाली लेंथ हमारी 60 हो जाएगी और ये वाली लेंथ हमारी 40 हो जाएगी। तो अब इस सिचुएशन में this is 60 centimeter and this one is 40 centimeter, right? इस सिचुएशन के लिए हम इक्वेशन लिख सकते हैं R1 plus 30 divide by 60 will be equal to this one upon this one is equal to this one upon this one. या हम सीधे ये भी लिख सकते हैं कि this one upon this one is equal to 60 by 40। अब ये दो इक्वेशन आ रही हैं, दो सिचुएशन से, इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे, हमको आंसर मिल जाएगा second option, that is 24 ohm. तो Meter Bridge की प्रॉब्लम को सॉल्व किस तरीके से करते हैं, I hope ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। इसे बैलेंस में ऑपरेट कर रहे हैं तो बैलेंस में अगर ऑपरेट कर रहे हैं व्हीटस्टोन ब्रिज का कॉन्सेप्ट लगाएंगे, R one upon R two is equal to R three upon R four, उससे इसको सॉल्व कर लेंगे, राइट। तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एक एनिमेशन देखते हैं जिससे हमको समझ में आएगा एक्सपेरिमेंट किस तरीके से परफॉर्म किया जाता है। सो let's see. तो ये अरेंजमेंट है जो मैंने आपको पिछले डायग्राम में दिखाया। अब इसको करेंगे किस तरीके से ये देखते हैं। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे कुछ रेजिस्टेंस लेके आना है। हम यहाँ से एक रेजिस्टेंस बॉक्स से एक प्लग निकाल लेंगे। So we will remove one plug और की को क्लोज कर देंगे। की हमने क्लोज कर दी। अब हम बैटरी को ऑन करेंगे और जो जॉकी है उसको वायर के दो पॉइंट पे टच कराएंगे, दो एक्सट्रीम पॉइंट पे टच कराएंगे। अगर हमारा डिफ्लेक्शन अपोजिट साइड में आ रहा है दोनों पॉइंट पे टच कराने पे, इसका मतलब ये है कि सारे कनेक्शन सही हैं और हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। अब हम जॉकी को स्लाइड कराना स्टार्ट करेंगे। तो जैसे जैसे हम जॉकी को स्लाइड कराएंगे निडल जीरो की तरफ टेंड करेगी, राइट। वहाँ पे हम रुक जाएंगे जहाँ पे निडल एग्जैक्टली जीरो पे आ जाती है। तो इसको स्लाइड कराते जा रहे हैं, हम वहाँ पे रुक जाएंगे जहाँ पे निडल हमारी एग्जैक्टली जीरो पे आ जा रही है। इसका मतलब इस वक्त आपको जीरो डिफ्लेक्शन मिल रहा है, राइट। तो ये हमारा एक्सपेरिमेंट है। इस सिचुएशन में हम this resistance divide by this length will be equal to this resistance divide by this length लिख सकते हैं। सो आई होप ये पूरा एक्सपेरिमेंट आपको समझ में आया, राइट। इसी तरीके के और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप Yupp Master ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks very much for watching.